पहले टेस्ट में भारत की जीत लगभग तय है। दूसरे दिन कुलदीप यादव के कहर से भारत की जीत पक्की है। अगर आप क्रिकेट के फैन हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। बांग्लादेश के खिलाफ चटगांव में खेले जा रहे पहले टेस्ट मैच में टीम इंडिया की जीत लगभग तय है। दूसरे दिन बल्लेबाजी और गेंदबाजी में कुलदीप यादव के कहर से भारत इस मैच में जीत को जीतने का बेहतरीन स्थिति में है। बांग्लादेश ने भारत के खिलाफ पहले टेस्ट दूसरे दिन पहली पारी में आठ विकेट पर 133 रन बनाए। पहले दिन का खेल खत्म होने के बाद मेहंदी हसन मिराज 16, इबादत हुसैन तेरह रन बनाकर खेल रहे हैं। बांग्लादेश की टीम अब भी भारत की पहली पारी से
दो सौ इकहत्तर रन पीछे है।
जबकि उनके सिर्फ दो विकेट बाकी है। भारत की ओर से कुलदीप यादव ने चार विकेट और मोहम्मद सिराज ने तीन विकेट लिए। इसके अलावा उमेश यादव ने एक विकेट लिया। बांग्लादेश की टीम अब भी भारत से दो सौ तिहत्तर, दो सौ इकहत्तर रन पीछे है, जिसने जिसमें पहली पारी में 400 रन, एक 404 रन बनाए थे। इससे पहले सुबह सेशन में रविचंद्रन अश्विन 113 गेंदों में अट्ठावन रन, दो चौके और दो छक्के। कुलदीप यादव ने 40 रन बनाए 114 गेंदों में। दोनों बल्लेबाज दौरान आठ विकेट के लिए सत्तासी रन की पारी खेली। कुलदीप यादव ने ये करियर की सर्वश्रेष्ठ पारी खेली। प्रथम श्रेणी क्रिकेट में एक शतक और छह अर्धशतक जड़ने वाले 28 साल के कुलदीप यादव ने 18वीं गेंद पर खाता खोला, लेकिन मजबूत डिफेंस का नज़ारा पेश किया। उन्होंने स्लॉग और स्वीप शॉट खेलकर काफ़ी रन जुटाए। वेस्टइंडीज के खिलाफ चार टेस्ट शतक सहित कुल पाँच शतक जड़ने वाले अश्विन ने तेरहवें अर्धशतक के दौरान काफ़ी एकाग्र दिखे। उन्होंने इबादत इबादत हुसैन का शिकार हुए। अय्यर ने एक बार फिर शतक शतक से रह गए। कल के ओवर में चार रन जोड़ पाए। उन्होंने एक सौ बानवे गेंदों में अपनी पारी में दस चौके लगाए। अय्यर ने पहला टेस्ट पिछले साल नवंबर में अपने डेब्यू मैच में शतक लगाया था। दूसरे शतक का इंतजार कर रहे बांग्लादेश के खिलाफ शकीब अल हसन स्टार गेंदबाज मेहंदी हसन मिराज 112 रन पर चार विकेट और तेज गेंदबाज खालिद अहमद 43 रन पर एक विकेट। अश्विन और कुलदीप की साझेदारी तोड़ने में सक्षम रहे। अश्विन ने लंच के बाद ताजुल इस्लाम पर का अश्विन ने इस्लाम को एक और छक्का मारा और मेहंदी हसन का ओवर में आउट हो गए। हसन ने अश्विन का विकेट लेकर नूरुल हसन के हाथों में कैच कराया। इस साझेदारी को तोड़ा। अगले ओवर में कुलदीप यादव को भी एलबीडब्ल्यू आउट कर दिया। उमेश यादव ने दो छक्के मारकर टीम इंडिया को 404 रन तक पहुंचाया और पारी का अंत हुआ। ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।